आम आदमी पार्टी ने 19 जनवरी को होने वाले राज्यसभा चुनावों के लिए दिल्ली महिला आयोग की प्रमुख swati maliwal को अपना उम्मीदवार नॉमिनेट किया है। इसके साथ ही पार्टी ने मौजूदा सांसद संजय सिंह और एनडी गुप्ता को राज्यसभा में फिर से राज्यसभा भेजने का फैसला किया है। समाचार एजेंसी पीटीआई ने शुक्रवार को पार्टी सूत्रों के हवाले से यह रिपोर्ट दी है। पार्टी की राजनीतिक मामलों की समिति की बैठक में यह फैसला लिया गया। आम आदमी पार्टी के एक सूत्र के हवाले से पीटीआई ने अपनी रिपोर्ट में कहा है, दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष swati maliwal को पहली बार राज्यसभा के लिए नॉमिनेट किया गया है। राजनीतिक मामलों की समिति ने संजय सिंह और एनडी गुप्ता को राज्यसभा के लिए दूसरी बार नॉमिनेट करने का फैसला किया है। आपके राज्यसभा सांसद सुशील कुमार गुप्ता का कार्यकाल इसी महीने खत्म होने जा रहा है। रिपोर्टों के अनुसार उन्होंने हरियाणा की चुनावी राजनीति में पूरा वक्त देने के लिए पार्टी से इच्छा जताई थी।